Hey everyone, welcome back to my channel and कैसे हैं आप सब। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज का जो टॉपिक है वो है Vicks baby rub. तो आज हम बात करने वाले हैं Vicks baby rub के बारे में, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और किस एज के बच्चों को हमें इसे लगाना चाहिए। ये देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर है मेरे पास Vicks baby rub का एक बॉक्स है छोटा सा, क्योंकि मेरे घर में है छोटा बेबी तो मुझे इसकी ज़रूरत पड़ ही जाती है, तो मैंने इसे रख लिया था। और ये देख सकते हैं, तो इस टाइम पे मेरे बेबी को ज़ुकाम हो रहा था वन वीक से, काफ़ी टाइम बाद उसे ज़ुकाम हुआ था और ठीक होने का नाम नहीं ले रहा था। तो इस टाइम पे मुझे याद नहीं रहा, क्योंकि मैं अपने बेबी की काफ़ी केयर करती हूँ, तो इतना ज़्यादा उसे ज़ुकाम वगैरह नहीं होता, और होता भी तो एकदम से ठीक हो जाता है। तो इस बार कुछ ज़्यादा ही उसे ज़ुकाम हो गया था और ठीक नहीं हो रहा था। तो उस टाइम पे मुझे याद आया कि मैंने Vicks baby rub रखा है और मैंने उसे इस ये अप्लाई किया। उसके बाद जो मैंने उसका बेनिफिट्स देखा तो मुझे लगा कि मैं आप लोगों के साथ भी अपना एक्सपीरियंस शेयर कर लेती हूँ। तो ये है इसकी शानदार सी डिब्बी, जो इसकी पैकेजिंग है बहुत अच्छी है, बहुत अच्छे से इसे पैक किया हुआ है, बहुत ज़्यादा सेफ़ है, ये देख सकते हैं आप लोग। तो, तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये है 25 एम एल की एक छोटी सी बॉटल है जो मैंने अपने बेबी के लिए ली थी और काफ़ी टाइम हो गया इसे लिए हुए, अभी एक्सपायर भी होने वाला है तो इसे मुझे फेंकना पड़ेगा। तो ये देख सकते हैं 25 एम एल की है और इसका जो प्राइस है वो है 99 रुपीज़, तो मात्र 100 रुपीज़ मान लो आप। तो 99 रुपीज़ में हमें ये छोटी सी बॉटल मिलती है और ये काफ़ी ज़्यादा महंगा नहीं माना जाएगा क्योंकि ये काफ़ी चलता है। एक बार हम ले लेते हैं तो काफ़ी एक दो साल से ज़्यादा ही चलेगा, क्योंकि मैंने बहुत पहले ले लिया था। और ये देख सकते हैं अभी भी इसमें इतना ज़्यादा क्वांटिटी में है और इतना ज़्यादा यूज मैंने कभी किया नहीं, ज़रूरत नहीं पड़ी। तो इतना तो डेली यूज करना तो है नहीं हमें कि हम डेली यूज करेंगे और ये जल्दी ख़त्म होगा, तो ये काफ़ी चलता है। और देख सकते हैं इसमें अभी भी इतना है और इस ये एक्सपायर होने वाला है तो इसे मुझे फेंकना पड़ेगा। और, और इसमें जितने भी ingredients है वो सारे नेचुरल है, नेचुरल तत्वों से मिलकर ये बना है, तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट हमारे बच्चों को नहीं होंगे। मैंने खुद यूज किया तो मुझे आ, मेरा एक्सपीरियंस है कि मेरे बच्चे को तो कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हुए और इसके फ़ायदे ही है, कोई भी इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। अब बात करते हैं इसकी ingredients की, तो कौन-कौन से नेचुरल ingredients से ये बन मिलकर बना है। तो इसमें तो सबसे पहले आता है aloevera, जिसके बारे में आप सबने सुना होगा और वो कितना फ़ायदेमंद है। और दूसरा है coconut oil, जिसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, ये तो आपने सुने होंगे। और तीसरा है फ्रेगरेंस, तो फ्रेगरेंस का एक पौधा आता है जिसमें बहुत अच्छे फ्लावर खिलते हैं और बहुत सारी इससे औषधि बनती है। तीसरा है lavender, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद है, ये भी बहुत सारी मतलब इसकी भी औषधि बनती है और ये भी एक फ्ला बहुत अच्छा फ्लावर इसका खिलता है और बहुत छोटा सा प्लांट होता है। और चौथा है Rosemary.
और इसके भी काफ़ी फ़ायदे हैं। इसका भी एक छोटा सा प्लांट होता है। और पांचवा जो है वो है eucalyptus. तो ये सारे जो है बहुत फ़ायदेमंद है और सबके छोटे छोटे प्लांट आते हैं। लोग अपने गमले में सजाते हैं अपने बागों की सुंदरता बढ़ाने के लिए और इसकी बहुत सारे जो औषधि बनती है उसके भी लोग फ़ायदे उठाते हैं। तो ये सब ingredients इस, इसमें मिले हैं जो कि काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सेफ़ है बच्चे के लिए और बहुत फ़ायदेमंद है। अब बात करते हैं कि हमें इसे किस तरीके से यूज़ करना है और कौन से एज के बच्चों के लिए हमें इसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले बात करते हैं एज की। तो इसे हम थ्री मंथ से ऊपर के बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं। जो थ्री मंथ्स का बच्चा है उससे बड़ी एज के बच्चों के लिए ये बना है। और जो थ्री मंथ्स से छोटे बच्चे हैं उनके लिए आप बिल्कुल भी यूज़ ना करें क्योंकि ये उनके लिए नहीं बना है और इससे कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। एलर्जी हो हो सकती है, इरिटेशन हो सकता है या कुछ भी हो सकता है, तो छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। ये है थ्री मंथ से ऊपर के बच्चों के लिए। अब बात करते हैं इसे यूज कैसे करना है बच्चों के लिए। तो इसे हमें डायरेक्ट बच्चों के नोज़ पे अप्लाई नहीं करना है। अगर आपके बच्चे की नाक बंद है, बच्चा सो नहीं पा रहा है रात में, बच्चे को कोल्ड है, कफ है, तो इस कंडीशन में आप इसे डायरेक्ट नोज़ पे अप्लाई नहीं करेंगे और ना ही आप उसके फेस पे अप्लाई करेंगे। इसे हमें बच्चे के चेस्ट पे हल्के हाथों से मसाज देना है। बच्चे के नेक पे आप इसे यूज कर सकते हैं, उसे बैक पे हल्के हाथों से मसाज दे दें। बच्चे के फीट्स के सोल पे आप इससे हल्के हाथों से मसाज दे सकते हैं और बच्चे को इससे काफ़ी आराम मिलेगा। और इसे आप जब बच्चा सो जाता है उसके बाद करेंगे तो ये और अच्छा फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि सोने के बाद जब बच्चे को आप कोई कपड़ा उड़ा देंगे इसको लगाने के बाद, तो बच्चे के बॉडी में ये जल्दी एब्जॉर्ब होगा और ये बच्चे को जल्दी असर करेगा और बच्चे को अच्छी नींद आएगी, काफ़ी बच्चे को आराम मिलेगा इससे। फ्रेंड्स, तो ये था मेरा आज का review video Vicks baby rub पे, जो कि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है अपने बेबी को लेके। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो, थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबा दें, जिससे कि आपके पास मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहे और आपको इसी तरह की वीडियो मिलते रहे। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय बाय फ्रेंड्स।